सार संग्रह। भारतीय इतिहास एवं संस्कृति। एक, ऋग्वेद में यानी यज्ञों में सर्वाधिक वर्णन किस यज्ञ का है? सोम यज्ञ। दो, चारों वर्णों के कर्मों के विषय में सर्वप्रथम जानकारी मिलती है ऐतरेय ब्राह्मण में। तीन, भगवान महावीर के उपदेशों को ग्रंथों में लिपिबद्ध किया संभूत, विजय और भद्रबाहु ने। चार, हर्षकाल में रात को पहरा देने वाली स्त्रियों को कहा जाता था याम चेट्टी। पाँच, इल्तुतमिश ने अपनी किस विजय के बाद अपनी पुत्री रजिया का नाम सिक्कों पर अंकित करवाया तथा उसे अपना उत्तराधिकारी घोषित किया? ग्वालियर विजय के बाद। छह, कृष्णदेव राय ने किस ग्रंथ में अपने राजनीतिक विचारों और प्रशासकीय नीतियों का विवेचन किया है? तेलुगु ग्रंथ आमुक्त माल्यद में। सात, सोनार की बेटी का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ था? फिरोज शाह और देवराय के बीच। आठ, शाहजहां का बड़ा बेटा दारा शिकोह किस सिलसिले का अनुयायी था? कादरी सिलसिले का। नौ, लॉर्ड हेस्टिंग्स के भारत आने का पहला उद्देश्य था पिंडारियों का दमन। दस, भारत से इंग्लैंड की ओर धन के प्रवाह को अनिष्टों का अनिष्ट की संज्ञा किसने दी? दादा भाई नौरोजी ने। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन। ग्यारह, अठारह में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग किस संगठन ने की? The Deccan association. बारह, भारत के विभाजन को टालने का अंतिम अवसर समाप्त हो गया था कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के साथ ही। तेरह, कांग्रेसी नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथियों ने पार्टी को छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया? Indian liberal federation. चौदह, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान किसने प्रस्तावित किया कि स्वराज को सभी प्रकार के विदेशी नियंत्रण से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित किया जाए? मौलाना हसरत मोहानी। पंद्रह अक्टूबर 1920 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना के लिए ताशकंद में एकत्र हुए भारतीयों के समूह के मुखिया कौन थे? एम एन राय। सोलह, 1931 में कांग्रेस के कराची अधिवेशन में मूल अधिकारों पर प्रस्ताव का प्रारूप किसने बनाया? पंडित जवाहरलाल नेहरू। सत्रह, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? लाहौर सत्र, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस।
अठारह, lectures from Colombo to Almora इनमें से किस के अनुभवों पर आधारित है? स्वामी विवेकानंद। उन्नीस, किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाया जाना एक निष्ठा बर्बादी बताया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। 20, 1919 में पंजाब में हुए अत्याचारों से अपने विरोध के प्रतीक के रूप में किस विख्यात व्यक्ति ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि को वापस लौटा दिया? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत एवं विश्व का भूगोल। 21 सूर्य का प्रभामंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है, स्तरीय मेघों के धूल कणों में। 22 किस राज्य का समुद्री तट दक्षिण अमेरिका के विशाल ओलिव रिडले कछुओं के निलय स्थल के रूप में प्रसिद्ध हुआ है? ओडिशा। 23 विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबद्ध है? ज़ैम्बेजी। 24 विश्व वन क्षेत्र में से किस एक के फैलाव की प्रतिशतता सर्वाधिक है? शीतोष्ण शंकुवृक्षी वन। 25 बलियारिक द्वीप समूह कहाँ स्थित है? भूमध्य सागर। 26 कौन सा महाद्वीप प्यासी भूमि का देश कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया। 27 यदि एक प्रेक्षक तारों को क्षितिज से लंबवत उठते देखता है तो वो अवस्थित होता है विषुवत रेखा पर। 28 छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? पारसनाथ। उनतीस, भारत का सबसे पहला जल विद्युत केंद्र शिव समुद्रम जो शरावती नदी पर स्थित है, किस राज्य में है? कर्नाटक राज्य में। तीस, देश का सर्वप्रथम सुपर फॉस्फेट खाद्य का कारखाना 1906 में कहाँ खोला गया था? रानीपेट, चेन्नई में। भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान। प्रश्न 31 भारतीय संविधान में किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? चवालीसवां संविधान संशोधन। बत्तीस, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। तैतीस, विधायी शक्तियों की संघीय सूची में समाविष्ट किसी विषय के संबंध में भारत के उच्चतम न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार दिया गया है संसद को। चौंतीस, संघ का ये कर्तव्य होगा कि वो बाह्य आक्रमण तथा आंतरिक गड़बड़ी से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे। ऐसा प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 355। पैंतीस, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रयोग प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन न हो या उस पर कोई प्रतिकूल प्रभाव न पड़े। अनुच्छेद दो सौ सत्तावन, पृष्ठ छियानवे। प्रश्न छत्तीस, किस अनुच्छेद के द्वारा छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार मूल अधिकार माना गया है? अनुच्छेद 21 ए।
प्रश्न सैंतीस, अब तक भारत के संविधान की उद्देशिका में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? एक। प्रश्न अड़तीस, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया? केशवानंद भारतीवाद। उनचालीस, भारत में सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया। ये कहाँ से शुरू हुआ? नागौर, राजस्थान। प्रश्न 40, किस संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में राष्ट्रीय आपात की घोषणा के लिए आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़े गए? चवालीसवें। पर्यावरण एवं जैव विविधता। प्रश्न इकतालीस, भारतीय वन संसाधनों के आकलन एवं विकास के लिए भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। प्रश्न बयालीस, माधव गाडगिल पैनल ने किस क्षेत्र को पारिस्थितिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्र घोषित करने का सुझाव दिया है? पश्चिमी घाट। प्रश्न तैतालीस, पर्यावरण संरक्षण आंदोलन में सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग 27 सितंबर उन्नीस सौ बासठ को प्रकाशित हुई थी, जो पेस्टिसाइड के दुष्प्रभाव पर आधारित है, के लेखक थे रशेल कार्सन। प्रश्न चवालीस, किसी भी प्रजाति के जीवों में एक समान जीन के अलग अलग रूपों का आकलन कहलाता है आनुवांशिक विविधता। प्रश्न 45, भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान कौन है? Bombay natural history society BNHS Mumbai. प्रश्न 46, पृथ्वी दिवस की स्थापना पर्यावरण शिक्षा के लिए किसने की थी? अमरीकी सीनेटर गेलॉर्ड नेल्सन ने। प्रश्न सैंतालीस, एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? निकेत। प्रश्न 48, किसने सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया? अर्नीज नेस ने। प्रश्न उनचास, अपने प्रदूषकों के कारण कौन सी नदी जैविक मरुस्थल कहलाती है? दामोदर नदी। प्रश्न 50, स्वच्छ समुद्री जल में सूर्य की किरणें अधिकतम किस गहराई तक जा सकती हैं? 200 मीटर तक। भारतीय अर्थव्यवस्था। प्रश्न इक्यावन, भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ। प्रश्न बावन, भारत द्वारा सबसे ज्यादा निर्यात किया जाने वाला कृषि पदार्थ है बासमती चावल। प्रश्न तिरपन, वाणिज्यिक फसलों के लिए मूल्य समर्थन संचालन को लागू करने के लिए केंद्रीय नोडल एजेंसी है राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ लिमिटेड। प्रश्न चौवन, रिजर्व ट्रेंच स्थिति आरटीपी एक शब्द है जिसका निम्न में किसके संदर्भ में किया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक कोष।
प्रश्न पचपन, भारतीय अर्थव्यवस्था में कोर सेक्टर के रूप में कितने महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे क्षेत्रों को जाना जाता है, जिनका औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी डेटा के लिए उपयोग किया जाता है? आठ। प्रश्न छप्पन, भारत के समुद्री उत्पादों के लिए भारत का सबसे बड़ा बाज़ार कौन सा है? European Union. प्रश्न सत्तावन तेईस जून 2020 को सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय ने वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार क्रय शक्ति समतुल्यता के आधार पर भारत की अर्थव्यवस्था विश्व में कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। प्रश्न अट्ठावन, अगर सरकार आरबीआई द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों के खिलाफ ताजा मुद्रित धन खर्च करने का विकल्प चुनती है तो इसे रखा जाना चाहिए। घाटा वित्त पोषण। प्रश्न उनसठ, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग भारत सरकार का एक वैधानिक निकाय है, जो पूरे भारत में प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 को लागू करने के लिए उत्तरदायी संस्था है, की स्थापना हुई 14 अक्टूबर 2003 को। प्रश्न साठ समय समय पर कौन सा निकाय भारत में विदेशी मुद्रा के संदर्भ में एक्सचेंज कंट्रोल मैनुअल प्रकाशित करता है? Reserve bank of India. सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी। प्रश्न इकसठ, यदि किसी उभयलिंगी पुष्प में पुमंग और जायांग अलग अलग समय पर परिपक्व होते हैं तो इस तथ्य को कहते हैं। भिन्न काल पक्वता। प्रश्न बासठ, जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है। अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से। प्रश्न तिरसठ, जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है, ये तथ्य कहलाता है बहुप्रभाविता। प्रश्न चौसठ, रासायनिक तत्व के अणु के संदर्भ में चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध है अभिविन्यास से। प्रश्न पैंसठ, हाइड्रोजन से भरा पॉलीथीन का गुब्बारा पृथ्वी के तल से छोड़ा जाता है, वायुमंडल में ऊंचाई पर जाने से। गुब्बारे के आमाप में वृद्धि होगी। प्रश्न छियासठ, मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएँ बनती हैं? दीर्घ संधि। प्रश्न सड़सठ, किन तत्वों के लवणों द्वारा आतिशबाजी में रंग प्राप्त होते हैं? स्ट्रोंशियम तथा बेरियम। प्रश्न अड़सठ, इलेक्ट्रॉनिकी में सोल्डरन प्रक्रिया में सोल्डर के रूप में प्रायः कौन से पदार्थ प्रयोग में लाए जाते हैं? सीसा तथा टिन। प्रश्न उनहत्तर, उस वाहिका का नाम क्या है जो आमाशय तथा क्षुद्रांत्र से यकृत में पोषक युक्त रक्त देती है? यकृति प्रवेश द्वार शिरा। प्रश्न सत्तर, डीजल इंजन में ईंधन को ज्वलित करने के लिए आवश्यक उच्च तापमान किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? सिलेंडरों में वायु को संपीड़ित करके।
जलवायु परिवर्तन एवं आपदा। प्रश्न इकहत्तर, पृथ्वी की सतह का औसत तापमान कितना होता है? लगभग पंद्रह सेल्सियस। प्रश्न बहत्तर, प्रतिवर्ष विश्व मरुस्थलीकरण व सूखा रोकथाम दिवस मनाया जाता है सत्रह जून को। प्रश्न तिहत्तर, विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस है जलवाष्प। प्रश्न चौहत्तर, अर्थ आवर का उद्देश्य धरती के संसाधनों को बचाना है, इसे किस संस्था द्वारा मनाया जाता है? World wide fund for nature W W F. पृष्ठ सत्तानवे। प्रश्न पिचहत्तर, ग्लेशियर से पिघलने, वाष्पीकरण और हिमस्खलन के कारण बर्फ़ कम होने को क्या कहा जाता है? अपक्षरण। प्रश्न छिहत्तर, सूर्य का प्रभामंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है, स्तरीय मेघों के धूल कणों में। प्रश्न सतहत्तर, प्रकाश रसायनी धूम कोहरे के बनने के समय निम्न में से कौन सा एक उत्पन्न होता है? ओजोन। प्रश्न अठहत्तर, जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में उष्णकटिबंधीय वायुमंडल में जल चक्र का अध्ययन करने के लिए मेधा ट्रॉपिक्स मिशन के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र किस देश में स्थित है? फ्रांस में। प्रश्न उनासी, कौन सा विश्व का पहला देश है जिसने भूमंडलीय तापन के प्रतिकरण के लिए कार्बन टैक्स लगाने का प्रस्ताव रखा? न्यूजीलैंड। प्रश्न अस्सी, वायु प्रदूषण की एक परत है जो उत्तरी हिंद महासागर, भारत और पाकिस्तान के हिस्सों को कवर करता है, कहलाता है एशियाई ब्राउन बादल। शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान। प्रश्न इक्यासी, वाइगोत्स्की ने बच्चों के अधिगम में किसकी भूमिका के महत्व पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया है? सामाजिक। प्रश्न बयासी, बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में भाग लेते हैं, अपनी रुचि से। प्रश्न तिरासी, वातावरण वो बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, किसने कहा था? रॉस। प्रश्न चौरासी, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? स्किनर। प्रश्न पिचासी, मिरर ड्राइंग परीक्षण निम्न में किसके मापन हेतु प्रयुक्त होता है? अधिगम। प्रश्न छियासी, थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया? अधिगम के प्रयास एवं भूल। प्रश्न सतासी, जो संबंध स्किनर का चूहों से एवं थॉर्नडाइक का बिल्लियों से था, वही संबंध कोहलर का था वन मानुषों से। प्रश्न अठासी, बालकों के प्रयास की इच्छा जीवित रखिए, ये किसका कथन है? जेम्स का। प्रश्न नवासी, बुद्धि की अवधारणा को समझाने हेतु गिलफोर्ड ने किस अवधारणा का प्रयोग किया था? कंटेंट, प्रोडक्ट और ऑपरेशन। प्रश्न नब्बे, किस नियम के अनुसार प्रतिभाशाली माता पिता की संतान निम्न कोटि की होती है? प्रत्यागमन का नियम।
कंप्यूटर ज्ञान। प्रश्न इक्यानवे, ईमेल संदेश का अभेदकारी रूप में वितरण कहलाता है स्पैम। प्रश्न बानवे, डाटा के स्रोत यानी सोर्स से गंतव्य यानी डेस्टिनेशन तक पहुँचने में कितना समय लगा, ये कौन सा कमांड बताता है? पिंग। प्रश्न तिरानवे, एक प्रोसेसर के फ्लोटिंग पॉइंट यूनिट एफपीयू को मापने वाले इकाई को क्या कहते हैं? गीगाफ्लॉप्स। प्रश्न चौरानवे, कंप्यूटर से पढ़े जाने वाले अलग अलग लंबाई चौड़ाई की लाइनों वाले कोड को क्या कहते हैं? बार कोड। प्रश्न पचानवे, सीपीयू और आई स्लैश ओ के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? Control unit. प्रश्न छियानवे, किस ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोगकर्ता एक साथ कई कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं?